फाइनल अकाउंट एक्जाम में आने वाला एक ऐसा चेप्टर जो लेंगदी बीस नमबर तक का सकता है छोटा दो नमबर तक की वरकी मुन सकती है और आप रूटीन पार्ट में देखेंगे न तो लगबग लगबग हर साल आया है लगबग लगबग कुछ एक दो होगा उसके पता लगजाए यह तो मैंने देखा हुआ है भीकों वाला बच्चे देख सकता है ट्राइल गीवन होगा बनाना होगा ट्रेडिंग पी एंडल बैलेंशीट है यहां थोड़ी सी बातें अगर मैं उन छोटी क्रासित आगे वड़ो तो सेल्स अप्रूवल वाला पॉइंट आजाता है कुछ जेंगें पे मैनिफेक्टरिय अकाउंट यह वरकिंग आ जाती है बाकी लगबल लगबल सारी वही पुरानी बातें थेयर्टिकल पॉइंट में ओवर हेड को लेकर कई बार बातचीत आपसे कर लेता है तो मेक शूर यह वीडियो में मैं चैप् देने जाना है उनके लिए कि भी यह इसमें क्या है उसका आइडिया देने के लिए वीडियो बनाईए मैंने और किसी बच्चे को स्टाटिंग से किसी टॉपिक में दिक्कत है तो मैं डिस्कृप्शन के अंदर उसके लिंक डलवा दूँगा और फिर भी कुछ दिक्कत है म पाइलन एकाउंट हुआ कंट साइनमेंट हुआ इनिवेंटरी हुआ तो एक बार आईएल लेटी चेप्टर का रंग रूप कैसा है क्या कुछ एक्जाम में पूछा गया है तो अगर मैं प्रीविज एक्जाम की बात करता हूं तो आपके सामने जून 23 के अंदर साथ 2 मार्ट मार् unintentioner जून 23 करेंटी थरी सी 5 मार्ट का रहा हुआ फिर उसे पिछले anntप्र में गया हूं तो 10 मार्ट सास्थ काण्टेंट आयो उसफिली में ढया हूं तो 10 इस रैंघ में खेल रहा है फिर ऊस ही सबढ़ा पीछे गया हूं अ कि कि वाईव और इस इमए टोटल में ला लो यह दिसंबर ट्वांटीवन एक अटेंप्ट है चार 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 कोशन्स आयों है ठीक है ना तो इन सब की फाइल सारे सारे मौक टेस्ट का एक्जांपल पार्ट देख लीजिए मौक पार्ट के अंदर आए हुए सारे सारे अब यहां तो जून बाइस है लेकिन पीछे वाली फाइल जो है वो इसमें इंडेक्स के अंदर मैंने उस पॉइंट को डाला नहीं होगा तो आप यहां पे थेयूर्टिकल प्रैक्टिकल अब लास्टेज में क्या होता है एक्जाम होलके बाहर खड़े-खड़े फड़ा-फ इस फाइल के बेस पर आपका चेप्टर नहीं हो पाएगा पहले आपको बेसिक वर्क्षिट लगाने पड़ेंगे पहले आपको उन कॉस्चिंस के सारी व्रेट हां यह बिल्कुल आखरी कि मेरेको बिल्कुल एक्जाम होलके दरा इंट्री मार नहीं है तब यह फाइल आप पाप तु क्या कमाएगा जिंदगी में यार साहरी वर्किंग डिट्टो तेरे सामने की हुई यूं की यूं आ गई और फिर भी तु कह रहा है मैंने वर्किंग लगाए नहीं थी ऐसा गेम तो मत खेलना यार प्लीज रिक्वेस्ट करना अंतर से चलिए तो ओर हैड इस डि आउट हो सोलुशन देखो नाट समझ में आया तो मिनसे पूछो दैन जितना पॉसिबल होगा हम करेंगा वर्कॉड लेकिंग सबके दे दिये तो यह आपके सामने कह दिया कि यह सेल अप्रूवल बेस की वर्किंग है और और ट्राजिक्शन जो हम एक्ट्वल सेल मानते हैं जिनकी कोई भी इंट्रेमिशन अभी तक नहीं मिली है इन गोड्स को हमने 25% अबोधा कॉस्ट प्राइस भेजा हुआ है तो आपने सेल की रिवर्स एंट्री पास करनी है जिसमें आप सेल डेबेट टू डेटरिक एंट्री पास करेंगे उसको फिर आप मनें स्टॉक में ए अपने अकाउंट के अंदर जो स्टॉक है उसकी कॉस्ट प्राइस निकालके दिखाएंगे और फिर आपना जब आगे जब सेल होगी यह बाद में जब एक्चुल सेल के एंट्री बुक्स में करके दिखानी है तो कुल मिलाके आपके सामने बैलेंशीट में एंट्री में क् कोईंट में कहता है कि बैलेंशीट है सर ओके और उसमें दे रखा है कि यह कुछ डिटेल्स हैं वेरी गुल्ड और आगे बोला गया कि दूरिंग दा 20-20 profit and loss account revealed net profit itna this was after allowing for the following तो इन सभी working को लेका कि commission pay to selling एंट इसना, discount receipt from credit itna, purchase विकल of 30% itna, depreciation of furniture and fixture and this itna, provision for this and this itna ok but while preparing pay inट अटकांट, he had forgotten to provide for prepaid expenses तो prepaid और outstanding की entry करना भूल गया अब ये exam दिसंबर 22 में आया हुआ 10 marks का माल पानी है और तुम अगर last stage में लगे वो इदर क्या नहीं करना वो clear हो आने वाले 40-50 घंटे बहुत important है अब ये वीडियो और लेट देख रहे हैं तो क्या पता फिर तो कुछ नहीं हो पहे लेकिन अभी भी अगर manage time ये upload की है तो I think उसके बाद हर बच्चे के बास 30-40 घंटे कम से कम होंगे ठीक है न तो बहुकुल last stage के लिए माल पानी तयार किया हुआ है current ascent liability जो है हमारे सामने देदी inventory, trade recevable, before print outlet, cash and bank during the year here reduce further capital this तो आपको क्या बनाना है balance sheet बना के दिखाने तो आप अब prepaid expense की आपसे entry पूछें तो आप क्या entry pass करते है expense जो है prepaid expense to expense के entry pass करेंगे और आउस्टन expense के entry क्या करेंगे commission debit to outstanding commission और फिर आपने का भी आप current asset and levities के बेस पर dummy balance sheet आप memorandum balance sheet के तरी के से बना के चलेंगे और फिर उसने डिने यह capital opening capital आपको दे के चल रहा है वो और यह जो आपके सामने opening में थी तो opening में capital में सामने given है expense payable opening outstanding trade payable creator वाले बात है ठीक है ना furniture fixture यह information given है अब यह पूरे साल के अंदर हमारे सामने profit and loss account ने क्या बताया कि इतने का net profit है after यह चीज़ तो हमारी हो चुकी है जो हमने commission इतना pay किया discount receipt हुआ creator से तो creator का account भी आप अगर detail आगे नहीं मिलती तो उसका account यह बना सकते है अब vehicle purchase किया depreciation जो है इसी spend के उपर इतना हमने reveal किया तो आपसे closing की value opening value given है during the year हमने अगर को खरीदा है फिर depreciation के बाद closing part आपको maintain करना पड़ेगा तो at the end आपको revise मतलब जो profit आपने कमाया था उस profit के अंदर यह दो working होनी रह गई थी उसका effect करके आप actual profit निकाल लेना उसके बाद आप जो trade disable के अंदर जो opening balance given था provision के working हो नहीं रहती थी तो provision का जो account वो trade disable account के अंदर नहीं दिखाना होता है इसने यहां पे गलत दिखा रखा है आप चिदा balance sheet के अंदर करके दिखा देना सीधा आप जो है फिर balance यह सारे working balance sheet के अंदर कर लेना सेम सारे working आपका वहिकल का opening balance था फिर नहीं खरीदी उसके information है डेपेशन जो लगा closing balance आगया same furniture इसमें नहीं purchase नहीं थी डेपेशन के बाद closing balance आपके सामने आगया और फिर यहां given नहीं की रखे solution के अंदर में डलवा देता हम फाइल वैसे यह missing है शायद तो आप अपना balance sheet नया बना लेना अब ये एक standard question है purchase land building अब size थोड़ा सा बड़ा definitely है इसमें कोई doubt नहीं है कि working काफी लंबी चोड़ी है तो please यह file में attempt जिन्होंने नहीं किया हुआ बिना risk के जाना चाहते हो तो please इसको attempt जुरू कर लेना अब इसमें क्या है closing stock दे दिया end के अंदर provision maintain करना है 5% के अंदर provide depression on building and plant machinery accrued commission जो है interest accrued on investment इतना दे दिया salary outstanding दे दिया prepaid interest दे दिया तो यह trading के credit side में जाएगा balance sheet के अंदर asset side आप place करेंगे provision जो आपको maintain करना 5% का तो debtor में से further budget तुमारे कुछ है नहीं तो debtor का 5% maintain करना पहले से गर provision है उसमें से difference को pnl में डाल देना और जो नया provision बनाना हो balance sheet में देखा देना जिस बच्चे को provision वाली working नंग से नहीं आती तो उस वाली video please मांगके उस content को पूरा कर लेना pending मत छो चाने की फिर भी comment करोगे तो मैं comment को भी देखने कोश्च करूँगा तो वहां तक आपको solution part मिलेगा ठीकिन I will try my best ओगे फिर accruid commission अब accruid commission में कमा लिया है मिला नहीं है तो commission का balance मिलेगा आपको commission का balance created मिलेगा अचा नहीं मिला है इसका मतलब commission कुछ भी receive नहीं हुआ तो सारा का सारा commission मिलना है entry होगी accruid commission debit to commission तो accruid commission ASL side में जाएगा commission मेरा credit side balance है तो मेरे PNL के credit में आप disclose करेंगा income है word वह accruid outstanding वगरा होता तो मैं अपने expense side कंदर लेके चलता तो यहां पे मेरा commission वाला part है वह expense list में नहीं है so credit में भी नहीं है बट हमने वर्ड देखा accruid मतलब कमा लिया मिला नहीं तो बात income की हो रही है मेरे दोस्त ओके आगे बात करा interest accruid on investment same interest investment पे मिरको accruid कर लिया मिला नहीं है entry same होगी accruid interest to interest accruid interest तो प्रीपेड आउट्ट नहीं accruid किसी के आगे लग जाते है यह सारे word मेरे बन जाते है personal और यह debit होते हैं तो asset side में जाएंगे credit होंगे तो lab team जाएंगे अब entry pass करो accruid interest to interest accruid interest कहां जाएंगे balance sheet के अंदर asset side के अंदर interest कहां जाएगा P&L के अंदर credit side के अंदर investment account में इसका कोई link नहीं होगा salary outstanding देदी 7000 पे तो यह सेम entry होगी salary to outstanding salary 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 कहां जाएगा P&L के debit में option salary balance sheet के अंदर levity side के अंदर prepaid interest तो prepaid interest debit to interest जाएगे न तो आपना interest में से less कर देना P&L के अंदर और balance sheet में prepaid interest asset side में disclose कर देना बाकी मैंने simple बताया था जितने भी nominal nature के account है वो कहां दिखाओगे वो दिखाओगे आप nominal वाले P&L के अंदर diet वाले trading में in diet वाले P&L में debit वाले debit में credit वाले credit में जो भी personal और real वाले बच गए addition information के बाद वे सारे जाएंगे balance sheet में debit balance asset side के अंदर credit balance levity side के अंदर trading का GP P&L में P&L का NP balance sheet के अंदर आपकी capital के अंदर आ जागा बीस नंबर का scorecard है तो पहला आपका यह सारी working करने के बाद यहां पर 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 पावर कार फिल्ट है अब यह machinery के उपर depreciation वाला part जो है direct assume करते हैं तो आप इसके अंदर अब यह सबसे पहले manufacturing account आपने यहां पर place किया अब अगर आपसे manufacturing account मांगा गया है तो manufacturing level की सारी working separate दिखाने उसके बाद जो transfer करना है यह part आपका trading के अंदर transfer होगा यह ध्यान कर लेना तो इसके अंदर यह जो machinery का depreciation वाला point है जो factory के अंदर आपका part लगता है तो वो सारा part manufacturing account के अंदर दिखाना है तो जो आइटम अभी तक आप trading में दिखाते हुए आये थे हुए सारे के सारे आपके यह manufacturing point में disclose होने फिर trading में जो opening stock था जो manufacturing part से transfer होके आया अब जितने की sale हुए इसमें return less करके त इसलिए हम trading के credit में डालेंगे और यह मेरा GP part यहां पर record हो गया फिर बारी आ रही है PNL वाले content की तो PNL वाले point में आपका GP transfer हुआ debit side में सारे के सारे credit side में सारे के सारे इस तरह से record हो गया तो यह net profit आपकी balance sheet के अंदर transfer हो गया और इस तरीके से आपका 20 marks का scorecard बनता तो ज इसमें sales and approval वाला same to same point है कोई ज्यादा को नहीं चोड़ी कानी नहीं है तो same to same repeat और यह working आप प्रिविशर पार्ट को उठाके देखेंगे तो बहुत सारी working ऐसी है जो आपके common part में repeat आते भी दिख रही है तो please make sure अब इसमें एडवांस इसमें आप जैसे subscription account बनाते थे उस आप जैसे normal account बना दो अब इसमें चीजों को रटो मत तरीका बताओं आप जैसे आउस्टेंडिंग सब्सक्रिप्शन था प्रीपेड सब्सक्रिप्शन था आउस्टेंग में लेए लेटी है तो लेटी वाले point के वंदर आप क्राइट साट में BD ठीक है ना अगर मेरा outstanding है और अगर income मिलनी तो अगर कोई expense of outstanding है तो इस चीज को लेकर na confused नहीं होने का मैं फिर भी चुलो आपके लिए थोड़ आसा टच कर देता हूं उस point के अंदर अगर आपने का कि मेरी कोई subscription की working हो रही है और subscription वाले point के अंदर outstanding subscription मिलना है तो मेरे लिए क्या हो गया वह asset हो गया तो asset वाला point कैसे record होगा sir to balance BD के नाम से यहां पे मैं record करूँगा ओके और अगर advance subscription अमलो time से पहले मुझे मिल गया तो मिरे लिए क्या है वो लैबिटी है लैबिटी कहां पे record होगी create side के अंदर buy BD अगर opening balance है अब इसका अगर closing में outstanding है तो यहां पे buy CD पार्ट में यहां प income है create में record कर दिया तो create side के अंदर bank के नाम से मैंने यहां पे डाल दिया बचा पार्ट यहां पे जो income and expense में डाल दे यहां पे P&L account वी हो सकता है flow code डालते time confusion same salary का हो सकता है salary मेरे लिए क्या है expense है तो salary अगर मेरे लिए expense है और वो outstanding है तो लैबिटी है तो यहां पे outstanding salary मेरे यह लैबिटी है income अगर outstanding है तो future मिलना मेरे लिए asset है लैबिटी का जो balance होता है credit side के अंदर होता है CD part आपका यहां पे होगा same यहां पर आपका अगर advance salary दी हुई है तो CD part होगा salary मैंने pay कर रखी है तो आप entry करेंगे salary to bank salary to cash के नाम से salary के debit side के अंदर to cash के नाम से आपकी value record ह होगी I hope process काफी हद तक फिर से कह रहा हूं वीडियो नहीं मिल पा रही है तो प्लीज को starting से देख लो और इन content को तुक्के में लेकर ना चला जाए ठीक है ना तो यह working इस chapter की नहीं है गलती से हां डली हुई है इसको आप अपना average rate account current वाले point में डाल देना अब यह मैं theoretical वा हो उसमें सारे point explained है अब यह trial balance है same to same इसमें कोई ऐसा नया मलब हट के कुछ point नहीं है simple point में आप से मांगा क्या गया था कि इस information को drop अब्टर अल्बिंस ना books as own difference तो इसके विसमें debit वाले balance debit side में credit वाले credit में इसमें याद करने के लिए expense के और assets के balance debit होंगे income के और liability के balance credit होंगे इतना ध्यान करके चलना है okay तो please इस file को पूरा लगा ले ना मिलते हैं अगले भी file के अंदर just मैं एक बार overview दे रहा हूं कि chapter के अंदर कुछ भी missing है कि video डलने के बहाने comment में अगर कुछ मिलता है then we can work out in the some further videos और उसके links and all that आपको इग है मिल पाएं तो अभी बिल्कुल दो दिनों के अंदर अंदर आपके exam hall में जाना है तो panic होने के requirement पहली बात नहीं है जितना समेट सकते हैं उसके लिए अगर ये chapter है आपका NQ chapter है आपका अगर पहले नहीं लगाए हुए है तो कहीं confidence उपर निचे हो रहा है तो उसके basic से थोड़ा बहुत पार ओर व्यू करके फड़ा फड़ा देख लेना अब आपको नए कोशनों पे नहीं जाने का पुराना ही material आपको लगाना है that's it टीक है ना हम मिलते हैं अगले chapter के अंदर thank you